दोस्तों, अगर आपको Flipkart पर आप कोई प्रोडक्ट रिटर्न कर रहे हैं, वापस करना चाहते हैं आप, और आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है, return can not be placed for this reason, this was an open box delivery, hence please choose another option. तो ये क्या है बेसिकली, जो भी प्रोडक्ट अगर आपको ये दिखा रहा है तो इसका मतलब जो प्रोडक्ट आप रिटर्न करना चाहते हैं उस पर open box delivery जो है आपको प्रोवाइड की गई थी। मतलब जब डिलीवरी बॉय आपको प्रोडक्ट देने आया होगा तो उसने उसी टाइम आपको प्रोडक्ट खोल करके दिखाया होगा कि आप देख लीजिए कोई प्रोडक्ट मिसिंग तो नहीं है। आपने मान लीजिए फोन मंगाया तो देख लीजिए फोन अंदर है, फोन फिजिकली डैमेज तो नहीं है, कुछ पता चले कि आपको वो खोल के दिखाया तुरंत वहीं पे डैमेज हो या इस टाइप से, ठीक है, या फिर अंदर कोई एक्सेसरी है, डाटा केबल निकलना था नहीं निकला, तो आप देख लीजिए। अगर ऐसा कुछ होता है कि मान लीजिए प्रोडक्ट के अंदर कोई आइटम निकलना था वो मिसिंग है नहीं है, तो आप उसको ओटीपी ही नहीं बताएंगे, आप प्रोडक्ट लेने से मना कर देंगे, मतलब आप रिसीव ही नहीं करेंगे प्रोडक्ट, ठीक है। जब open box delivery होती है तो आपको एक ओटीपी शेयर करना पड़ता है। जब आप देख लेते हैं कि हाँ सब ठीक है तो आप ओटीपी बता देते हैं, डिलीवरी कंफर्म हो जाती है। बट अगर प्रोडक्ट जो है डैमेज है या फिर कोई आइटम उसमें मिसिंग है, ऐसा कुछ होता है तो आपको ओटीपी नहीं बताना है और प्रोडक्ट लेने से मना कर देना है, ठीक है। बट अगर आपने ले लिया है, प्रोडक्ट रिसीव कर लिया है और उसके बाद आप जाएंगे रिटर्न करने, तो फिर यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखाएगा। मान लीजिए आपने open box delivery की फैसिलिटी ली, मतलब वहां पे डिलीवरी बॉय ने आपको ओपन करके दिखाया, बट अब आप रिटर्न कर रहे हैं किस रीजन से कि product is missing in the package या फिर रिसीव्ड आप ब्रोकन और डैमेज्ड आइटम, तो इस पे आपकी वो, आपको यही प्रॉब्लम दिखाएगा। आप इस पे रिटर्न प्लेस नहीं कर सकते क्योंकि open box delivery थी, सामने से डिलीवरी बॉय ने, बंदे ने आपको दिखा दिया होगा पहले ही कि कोई भी आइटम मिसिंग नहीं था और या फिर प्रोडक्ट डैमेज्ड या फिर ब्रोकन नहीं था, ठीक है, तभी आपने ओटीपी बता दिया उसको और आपने प्रोडक्ट रिसीव किया, ओके। तो इसीलिए आप उस रीजन से जो है यहाँ पे रिटर्न प्लेस नहीं कर पाएंगे, वही यहाँ पर दिखा रहा है आपको। तो अगर आपको इसके अलावा कोई अदर भी प्रॉब्लम है जिसके कारण आप रिटर्न करना चाहते हैं तो आप कोई और रीजन जो है, जैसे लिखा है प्लीज चूज अनदर ऑप्शन, तो आप कोई और रीजन यहाँ पे सेलेक्ट करके फर्दर प्रोसीड कर सकते हैं, देख सकते हैं कि अगर उससे रिटर्न हो रहा है तो आप रिटर्न कर सकते हैं। आप चाहें तो कस्टमर केयर से बात कर सकते हैं, बट I think वो भी जो है आपको यही बताएंगे, इसी टाइप से कुछ बताएंगे। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।